तो देखो स्टार्ट करना बन गया Photoshop एडोब 7.0। उसके बाद हमारे सामने जो विंडो आ रही है, देखिए मेनू बार है, ऑप्शन बार है, टूल बॉक्स, मेन विंडो ये दिख रही है। यहाँ पे हमारे सामने क्या आता है, डॉक्यूमेंट विंडो, ये पैलेट्स हो गई, ठीक है। इन पैलेट्स में से अगर कोई गायब हो जाए तो हम कहाँ से लाते हैं, विंडो मेनू से, ठीक है। नीचे स्टेटस बार दिखता है, स्टेटस कब आएगा, जब हमारी न्यू इमेज बन जाएगी। चलो ये वीडियो मतलब इसको देखने से पहले, मतलब यहाँ पढ़ने से पहले आज मैंने एक वीडियो डाला हूँ Photoshop का, ठीक है, उसको आप ज़रूर देख लें। बता भी देता हूँ जिन लोगों ने, जिनकी निकट दृष्टि या दूरदृष्टि दोष होगा, किसी किसी को रहता है ना, किसी को जो देख नहीं पाते, उनको मैं बता देता हूँ अलग से। हालांकि जो जो सजग रहते हैं, जागरूक रहते हैं, वो देख सकते हैं। देखो ये देखो ये Photoshop का है ना, ये आधा घंटे के आसपास का इसमें कंप्लीट है पूरा, जितनी भी चीज़ें रहती है ना, जैसे Photoshop क्या है, उसके वर्जन्स क्या क्या है, अभी कौन सा चल रहा है, ग्राफिक्स फाइल एक्सटेंशन जो बताया था मैंने, कलर मॉडल है, सारी चीज़ें उसमें है, तो देख लेना, ग्रुप में भी मिल जाएगा। चलो, और उसके अलावा डीटीपी के वीडियो डाला था मैंने पहले, और प्रिंटिंग के, वो भी देख लेना, ठीक है, वो ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखो न्यू फाइल बनाना बन गया है ना, यहाँ हम जो भी है प्रीसेट ले लेते हैं। अब आपको तो पता है हमने फोर सिक्स लिए हैं, फोर सिक्स बोलते हैं, फाइव सेवन बोलते हैं, ऐसे इंटू मत लगाना, नॉर्मली फोर सिक्स बोला जाता है, जैसे फोर सिक्स ले लिए, ये सारी सेटिंग हमने कर लिए। उसके बाद रेजोल्यूशन भी हमारा ले लिए, और क्या करना है, ओके। इतना करने के बाद आप इसको रोटेट भी करना चाहोगे। देखो अभी इमेज कैसी है आपकी, खड़ी है कि आड़ी? खड़ी है, यानी कि पेज सेटअप करते हैं ना आप, इसको आड़ा करते हो, तो इसके लिए आपको जाना है कहाँ, देखो फाइल में आपको कुछ नहीं मिलेगा, इसके अलावा पेज सेटअप मिलेगा, ये प्रिंट के लिए मिलेगा, पर आपको इसी में चेंजेस करना है, इसको आड़ा करना है या इसके साइज़ को बढ़ाना है या घटाना है, तो आपको कुछ नहीं करना है, इमेज में जाना है। और इमेज में जाने के बाद देखो यहाँ इमेज साइज़ दिख रहा है, किसी को दिख रहा है इमेज साइज? इमेज साइज में देखो आपको लगभग लगभग वही डायलॉग बॉक्स आया नीचे साइड दिख रहा है, तो इसका मतलब हाइट और विड्थ आप चेंज कर सकते हैं, रेजोल्यूशन चेंज करना कर सकते हैं, ठीक है। एक और चीज़ दिख रही है आपको, पिक्सल्स दिख रहा है। ये पिक्सल्स आपको आते हैं किसमें, जैसे आप फॉर्म भरते हो तो वहाँ पे आपका आता है कि इतने बाय इतने पिक्सल का चाहिए, है ना, डॉक्यूमेंट। तो आप अगर इंचेस में नहीं चाहते हो तो आप किस में कर दो, पिक्सल में, ठीक है। अब देखो साइड में आपको देखो ये लॉक लगा है, लगा है, तो ये दोनों चीज आपस में लॉक लगा है, इसका मतलब जुड़ी है, और अगर अनलॉक कर दिया जाए इसका मतलब एक एक सेपरेट सेपरेट घट सकती है और बढ़ सकती है। अभी मान लो हम इसकी साइज को तेरह सौ करते हैं, तो देखो नीचे वाली भी उसके अकॉर्डिंग बढ़ रही कि नहीं, और अगर कम कर रहे तो कम भी हो रही है। तो समझ गए, इसका मतलब दोनों आपस में क्या है, जुड़े हुए हैं। कैसे जुड़े हुए, देखो यहाँ एक बटन है चेक बॉक्स कांस्टेंट प्रोपोर्शन, देखो यहाँ पे आपको देखने को मिला लॉक हट गया है, है ना। तो आपको लॉक जुड़े रहने देना, कभी आप चाहते हैं कि सिर्फ बिट बढ़ाना तो अनलॉक कर देना, है ना। पर अगर नहीं करना है, दोनों चले, सबका साथ सबका विकास है कि नहीं। हाइट बढ़े तो बिट भी बढ़े, तो सेलेक्ट होना चाहिए। अभी सेलेक्ट रहने दें, कभी जरूरत पड़ी तो आप हटा देना, ठीक है। रेजोल्यूशन भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब यहाँ हम कम कर रहे हैं तो नीचे भी कम हो रही है, किसके कारण, इस चेक बॉक्स के कारण। तो यहाँ होगा कि नहीं बताओ मुझे, यहाँ तो हो रहा है, यहाँ होगा कि नहीं। ये देखो लॉक लगा तो इसका मतलब होगा, जैसे पाँच करते हैं तो नीचे सात दशमलव पाँच हो जाएगा। तो हम जैसे कि वैसे रहने दो उसको, ठीक है, बन जाएगा। आप चेंज करते। इमेज साइज कहाँ से आया आपका, इमेज में, इमेज के अंतर्गत, समझ गए। जब कभी एग्जाम में आएगी इमेज के साइज को कैसे बदलते हैं तो बन जाएगा, है ना, आपको बाद में भी काम आने वाला। राइट क्लिक करो तो यहाँ भी आपको इमेज साइज नजर आएगा। तो दो दो तरीके से आ सकता, कोई दिक्कत थोड़ी है, कहीं से अभी आए डायलॉग बॉक्स तो वही आना, ठीक है। चलो एक और चीज होती है, जैसे आपने कोई ऐड बनाए, बड़ी मेहनत से बनाते ऐड, है ना, तो हम एक तरीका है कि उसको दोबारा ओपन करके दो व्यक्ति का ऐड बनाना, मान लो दोनों एजुकेशन कंपनी है, तो एक का ऐड हमने यहाँ बना दिए और उसी में कुछ चेंजेस करके दूसरी कंपनी का ऐड बनाना। नए सिरे से नहीं बनाना चाहते क्योंकि हमारी इतनी मेहनत लगी है, तो दूसरे में क्या है, थोड़ा बहुत मेहनत करके हम दूसरे को टिका सकते हैं। तो उसी में चेंजेस करेंगे या उसको डुप्लीकेट बनाएंगे या सेव एज करेंगे, बताओ। उसी में चेंजेस करेंगे क्या, क्या करेंगे, सेव एज करेंगे। तो देखो यहाँ जाएंगे और क्या करते थे अपन, सेव एज करते थे। तो सेव एज करने से क्या हो जाता था, नाम बदल देते थे और बाकी चीजें लोकेशन वगैरह बदलना वो बदल सकते हैं। पर एक और ऑप्शन है आपके पास में, यहीं पे देखो राइट क्लिक करके डुप्लीकेट, मतलब उसी डिजाइन का क्या हो जाएगा, डुप्लीकेट। अब ये तो ब्लैंक है, ये मत बोलो कि ये इसमें कुछ डिजाइन नहीं है, तो पहले डिजाइन कर लो। डिजाइन क्या क्या करते बताओ जरा। पहला ऑप्शन बताया था मैंने कलर करना। कलर आप कोई भी कर सकते हैं, लाइट डार्क जो भी ऑप्शन लेना वो आपके हाथ में होता है। कहाँ दिखता है, ओपेसिटी में, ठीक है। यहाँ क्लिक करे आ गया। उसके बाद इसी में आपको पैटर्न करना था तो इस ऑप्शन बार में कर दो फोर पैटर्न, मतलब फोरग्राउंड का पैटर्न कर दो। ये देखो आ गया। अब ये गायब नहीं हो रहा है, मान लो आपने दो चार दो चार कर दी हैं तो देखो एक ही जगह होगा। अब हो रहा है क्या, क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि उसको सिंगल कलर मिल ही नहीं रहा। सिंगल कलर मिलेगा तो ही पैटर्न काम करेगा। तो कुछ नहीं करना है, कंट्रोल ए आपको आता है। कंट्रोल ए का मतलब क्या होता है, सेलेक्ट ऑल। क्या होता है, और कीबोर्ड में डिलीट बटन है कि नहीं, डिलीट दबा दो, आपका जो पूरा पैटर्न था वो गया। ठीक है, उसके बाद आप फिर से आप नया पैटर्न करना चाहे तो ऐसा आप कर सकते हो। फिर से क्या कर दो, डिलीट। और आपको ये भी पता है, देखो आसपास ब्लिंकिंग हो रही है, इसका मतलब ये सेलेक्ट है, और सेलेक्ट है तब तक हम हमारे हाथ में है, इसका मतलब डिलीट भी कर सकते हो उसको। समझ गए। अच्छा, ये सेलेक्ट तो कर लिए, कंट्रोल ए से कर लिए, अब हटाने के लिए आपको नहीं पता है तो देखो यहाँ एडिट में आपको एक तो आता है सेलेक्ट ऑल का, देखो सेलेक्ट ऑल का दिख रहा है कहीं? नहीं दिख रहा है, नहीं दिख रहा, कोई दिक्कत नहीं। इसके लिए कंट्रोल डी दबा दो। देखो कंट्रोल ए मतलब सेलेक्ट ऑल, कंट्रोल डी मतलब D select all, D select मतलब सेलेक्ट हुआ वाला रिवर्स हो जाएगा, तो कंट्रोल डी याद रखोगे। दो शॉर्टकट कौन कौन सी देखे अपन ने, कंट्रोल ए का मतलब क्या हुआ और कंट्रोल डी का मतलब जो सेलेक्ट है उसका अपोजिट, यानी कि सिलेक्शन को हटा देगा। समझ गए, दोनों शॉर्टकट याद रख लेना। उसके बाद हमने क्या देखे थे, चलो ये तो बन जाएगा ना आपसे आप, है ना, पेंट बकेट यूज करना और यहाँ पे फोरग्राउंड यूज करना, ठीक है, नॉर्मल रहने देना ये सारी चीजें। अब हम उपयोग करे थे क्या, शेप, शेप को फिर से उपयोग कर लेते, चलो कोई भी शेप बना लेते, कलर तो कर दे पहले, यहाँ जाओ कलर कर दो। अच्छा एक और चीज आपको समझ में आई, यहाँ पे देखो हर एक टूल को ओपन करोगे तो उसके सामने एक अल्फाबेट दिख रहा है, देखो हर एक के सामने दिखेगा एक अल्फाबेट, दिख रहा है, किसी एक के सामने नहीं दिखेगा, नहीं सबके सामने दिखेगा, देखो दिख रहा है। और एक एक प्रजाति के सभी टूल के लिए एक ही दिख रहा है, इसका मतलब इसके लिए क्या है, टी। मान लो आपको टी में है आप, और अगर आप जैसे पेंट बकेट टूल में जाना चाहते हैं तो पेंट बकेट की शॉर्टकट की क्या है, जी। तो अभी कहाँ है हम बताओ, तो जी दबाएं, जी दबाओगे देखो कहाँ पहुंच गया। तो इसका मतलब आपके पास में शॉर्टकट टूल के लिए शॉर्टकट हर एक में अवेलेबल, देखो दिख रहा है, किसके साथ दबाना, कंट्रोल या शिफ्ट किसके साथ दबाना, वैसे ही दबाना है, बताओ क्या लिखा वहां, कंट्रोल के साथ लिखा है शिफ्ट के साथ लिखा है, खाली खाली लिखा मतलब हम एम दबाएंगे मार्क्यू में आ गया, जी दबाएंगे तो पेंट बकेट में आ गया, टी दबाएंगे तो टेक्स्ट टूल में आ गया। तो सबके आप उपयोग करते जाना, याद होते रहेंगे, अलग से निकाल कर रटोगे तो टेंशन हो जाएगी, तो टेंशन नहीं लेना है, क्या करना है, एक एक करके हमको प्रयोग करना है और ऑटोमेटिक वो काम हो जाएगा। समझ गए। चलो अब शॉर्टकट आपको बताने की जरूरत नहीं, पेंट बकेट हमने काम कर लिए। अब हम शेप लाते हैं, शेप कोई भी ला सकते हैं, ठीक है। जैसे हमने ये शेप ले आए, शेप लाने से पहले ध्यान दें इसका ऑप्शन बार आया, देखो ऑप्शन बार में आपने ये उपयोग कर लिए होंगे कल, ऑटोमेटिक स्टाइल, तो इसको हमेशा नन रहने देना है। नन मतलब कि भाई कोई भी स्टाइल नहीं चाहिए हमको, हम खुद की स्टाइल बनाना चाहते हैं, ठीक है। ये बनी बनाई है, बनी बनाई अगर मान लो हमने इसको सेलेक्ट कर लिए, चलो कोई भी एक ले लेते हैं, ये वाला ले लेते हैं, तो हम ऐसे लेके आते हैं वो प्री डिफाइन आ जाएगा, ठीक है, जो बनी बनाई है, ये बनाना भी तो बनना चाहिए हमसे, ठीक है। चलो कंट्रोल जेड कर देते हैं, इसको क्या कर दो आप, नन, और नन करोगे जो कलर है वही आएगा। जैसे मान लो हम ले लेते हैं रेड ले लिए, ठीक है, और रेड लेके हम इस प्रकार से ड्रॉ कर देते, कर दिए। इसके अंदर हम लिखना चाहते हैं, ठीक है, तो लिखना जो भी है वो आप लिख सकते हैं, किससे, टी से, कहीं भी लिखो आप, क्या फर्क पड़ता है। यहाँ मान लो अपन ने लिख दिया क्या, आ, ये नॉर्मल हमने लिख दी। अब रेड में रेड दिखेगा क्या, तो रेड को सेलेक्ट करो पहले और यहाँ जाकर क्या करो, अच्छा इसकी फॉर्मेटिंग मतलब टेक्स्ट वगैरह चेंज करना बन जाएगा, ठीक है। जैसे मान लो यहाँ एक और फॉन्ट होता है ये वाला, ये हम कर देते हैं और यहाँ इसको उठाकर यहाँ ले जा लेते हैं। एक और बताया था मैंने कंट्रोल, अच्छा बताया नहीं था, यहाँ पे बताया था, देखो ये ये ऑप्शन सो बाउंडिंग बॉक्स से जाता है, करे थे इसका उपयोग, छोटा बड़ा करना देखे थे कि नहीं। चलो ये जो बाउंडिंग बॉक्स आया ये कंट्रोल टी से आता है, किससे आता है, देखो आ गया, जबकि हमको वहाँ जाना पड़ा क्या, नहीं। अब आपको बड़ा छोटा करना आपके हाथ में। तो हमने कितनी शॉर्टकट देखे, एक जगह लिखते रहते हैं अपन, है ना, नोटपैड में ही लिख लेते, सबसे अच्छा साधन हमारा। एक देखिए अपन ने C T R L plus A क्या होता है, select all, C T R L plus D, D select all, है ना, C T R L plus T bounding box, चारों तरफ, जैसे मान लो बिना लगाम वाला घोड़ा तो बाउंडिंग बॉक्स नहीं है और लगाम लगा दिए तो बाउंडिंग बॉक्स आप खींच तान सकते हैं ना उसको, छोटा बड़ा या रोक सकते हैं, जो भी कर सकते हैं। तो मैं लिख नहीं रहा हूँ, बस आपको ध्यान रखना है कि तीन शॉर्टकट हो गई है और हर एक टूल के लिए सिंगल अल्फाबेट कोई भी हो सकता है, वो देख लेना आप, ठीक है। चलो ये छोटा बड़ा हो गया, और छोटा बड़ा करने के बाद एंटर की प्रेस करना है कि नहीं करना है, नहीं तो पता चल रहा है ओके करे ही नहीं है, डायलॉग बॉक्स लाख चेंजेस कर दिए, ऐसा नहीं होता। चलो टेक्स्ट बॉक्स भी हो गया, ठीक है। टेक्स्ट बॉक्स में आपको एक चीज और दिखेगी, आपने देखा होगा, देखो इन दोनों को नीचे लाना कैसे करेंगे बताओ जरा, लेयर पैलेट में दिखता हमको, देखो ये, तो पहले एक एक करके ले आते, इसको लाते, इसको थोड़ा सा नीचे कर लेते, ठीक है, और इसको सेलेक्ट करने के लिए फिर से इसी में जाओ, बन रहा था ना ये, लेयर बॉक्स में से लेयर को हम सेलेक्ट कर सकते हैं। अब मान लो इसका पूरा नाम लिखना अपने को, तो फॉन्ट पहले छोटे कर लो, फॉन्ट मतलब फॉन्ट के साइज, ठीक है, पूरा लिख देते। अब मैं इस जो प्रोजेक्ट आप बनाते हैं, कभी आपने कॉलेज का असाइनमेंट बनाया कि नहीं बताओ मुझे, बनाया है, कैसा रहता है वो फ्रंट पेज बताओ मुझे, फ्रंट पेज में क्या रहता है, डिजाइन वगैरह रहती है ना कि फिर नॉर्मल लिखा रहता है, कॉलेज का नाम वगैरह लिखना है तो नॉर्मल थोड़ी रहता है, डिजाइन रहती है। तो मान लो हम यहाँ पे कुछ भी, चलो रेड ही ले लेते हैं, ठीक है, ये ले लिए रेड। अब ये हमारा सीधा नहीं आना चाहिए, जैसे ये सीधा दिख रहा है ना, सीधा नहीं, एक कर्व फॉर्मेट में आना चाहिए। कर्व मतलब होता है धनुष आकार, समझ गए ना, जैसे चंद्रमा का आधा हाफ सर्कल बोल दो, ठीक है। तो जैसे ही आपने टेक्स्ट सेलेक्ट करी तो यहाँ कलर आता था, कलर के साइड में देखो क्या लिखा है, टी को राउंड। अब राउंड बस नहीं करेगा, बहुत सारा काम करता है। जैसे हम इस पे जाएंगे तो क्या बोल रहा, नहीं है, तो नहीं है तो आप आर्क बना दो, आर्क मतलब धनुष आकार, ठीक है। एक और होता है आर्क, बहुत सारे, तो अपन पहला वाला ऑप्शन सेलेक्ट करो। तो देखो अब आपको दिख रहा है कितना आपको घुमाना है, आप घुमा दो, आगे कर दो आप, ये देखो ये कितना घुमाना वो आपके ऊपर एक्सेलेटर है ये, ठीक है। इसको ओके करो। अच्छा ये हमारा पॉइंटर टूल है, देखो मूव टूल बोलते हैं इसे, और इसको पकड़कर लाख नीचे कर दो, ठीक है। अब और ज़्यादा घुमाना तो फिर से कहाँ जाओगे, इसी में जाओगे, ये लेयर सेलेक्ट होना चाहिए और उसी ऑप्शन में जाकर आप क्या करोगे, इसको और बड़ा कर सकते हैं, ठीक है। चलो उसके अलावा मूव टूल से, मूव टूल बार बार उपयोग होगा, ध्यान रखना। आप चाहे तो आप फॉन्ट बढ़ा सकते हो, नहीं बढ़ा सकते, कैसे, सेलेक्ट करो और फॉन्ट को कंट्रोल शिफ्ट ग्रेटर देन, वही वाले ऑप्शन अपने है ना जो पुरातन काल से चले आ रहा है। पुरातन काल मतलब जब से हम कंप्यूटर सीख रहे हैं। तो देखो अभी फिट हो गया, हो गया ना। अब ये जो शेप है थोड़ा सा ऊपर जाना चाहिए, जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए, तो शेप को सेलेक्ट करेंगे लेयर पैलेट में और थोड़ा सा ऊपर ले चलेंगे उसको। अच्छा विड्थ भी थोड़ी सी ज़्यादा हो रही तो उसको क्या करो, छोटे हो जाओ, है ना, इधर ऐसा, इधर से, और ये जो है टेक्स्ट इसको भी थोड़ा सा ऊपर कर दो। अब ठीक है, अब आप लिख दो लाइन बाय लाइन जो भी लिखना है, ठीक है। क्या क्या लिख सकते हैं और बताओ जरा। जैसे यहाँ आप लिख सकते हो कि असाइनमेंट फाइल है या जो भी है, आप लिखते हैं कि नहीं हेडिंग वगैरह, तो इस इतने बड़े फॉन्ट में चाहिए। अपन यहाँ से फॉन्ट को आराम से क्या कर सकते हैं, छोटा बड़ा पहले ही कर लो, बाद में छोटे बड़े करने। जैसे यहाँ लिख देते हैं अपन असाइनमेंट फाइल, इस प्रकार से लिख दिए। और फॉन्ट का कलर कैसे बदलेगा पता है, छोटा कैसे होगा ये भी पता है। इसको सेलेक्ट करो और यहीं से आप छोटा करा करो, और नहीं तो वो तरीका मैंने बता दिया कौन सा, कंट्रोल शिफ्ट लेस देन और कंट्रोल शिफ्ट ग्रेटर देन, ठीक है। चलो इसका कलर कैसे बदलोगे, टेक्स्ट टेक्स्ट टूल सेलेक्ट रहेगा और टेक्स्ट लेयर सेलेक्ट रहेगी, देखो यहाँ लेयर पैलेट में, तभी यहाँ से आप कलर बदल सकते हो। मान लो इसका कलर करना ब्लैक, ये हो गया ब्लैक, ठीक है। नीचे आप इसी के नीचे, जैसे मान लो आप एंटर करके भी लिखना चाहते हैं तो एंटर करके लिख सकते हैं, लेयर एक ही कहलाएगी। देखो यहाँ लिख सकते हैं आप, जैसे मान लो आप लिख दो PGDCA सेकंड सेमेस्टर, यहाँ लिख सकते हैं अपन PGDCA सेकंड सेमेस्टर, ठीक है। थोड़ा सा छोटा करना है, छोटा कर सकते हैं। सभी को देखो अलाइनमेंट भी सेट कर सकते हैं। अलाइनमेंट सेट हो गया, इधर भाग गया ये, तो मूव टूल से पकड़ो, कहाँ भाग रहे, इधर आओ, ठीक है। ऐसा कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। अच्छा सेकंड आपका अभी नहीं लिखा कि गलत लिखा, कहाँ रहता है सेकंड, मुंडी पे, मतलब सिर के किनारे रहता है, तो ऊपर भी रहेगा और थोड़ा छोटा रहेगा। तो जितनी भी टेक्स्ट है उससे संबंधित फॉर्मेटिंग करना, तो देखो टेक्स्ट या कैरेक्टर होता है, देखो ये दिख रहा है, अब ये तो दिख रहा है आपको, पर हमको नहीं दिखता है ऐसा मान लो, तो नहीं दिखता तो आपको पता है कहाँ से दिखाएंगे, विंडो में जाके देखो कैरेक्टर दिख रहा है, ये देखो दिख गया। अब देखो यहाँ बहुत सारे ऑप्शन है, समझ लेना उसको।
आपको पहला ऑप्शन दिया है कि जो फॉन्ट है देखो उसकी स्टाइल को चेंज करना, दिख रहा है, वही ऑप्शन यहाँ भी है। फॉन्ट के साइज बढ़ाए थे अपन ने, है यहाँ भी है, है कि नहीं। उसके बाद देखो यहाँ नीचे कुछ ऑप्शन दिख रहे हैं हमको। देखो पहला क्या है, बोल्ड, दूसरा इटैलिक, तीसरा ऑल कैपिटल, जैसे पेज मेकर में था कि नहीं ऑल कैपिटल, एक और स्मॉल कैपिटल था, छोटा सी बड़ा सी देखे थे, तो ये छोटा सी बड़ा सी, ये देखो ये दिख रहा है आपको सुपर स्क्रिप्ट, जो है वही जाएगा सेलेक्ट। अगर आप चाहते हो पूरा जाए तो दो के साथ ही चला जाएगा। तो क्या करना है, उतना ही सेलेक्ट रखो जितना ऊपर पहुंचाना और उतना ही सेलेक्ट रखो जितना नीचे पहुंचाने ने, सुपर सुपर स्क्रिप्ट और सब स्क्रिप्ट। जैसे क्लिक करेंगे देखो छोटा हो गया, समझ गए। बाकी चीजों को मत करना। उसके बाद आप नीचे लाना चाहते हो उसको कर सकते। अगर किसी चीज में आप अंडरलाइन देना चाहते तो आप ऐसे सेलेक्ट करो, जितना भाग हमको चाहिए ऐसा, और आप अंडरलाइन कर दो। कहाँ दिया है ये, ठीक है। और वापस करना तो दोबारा क्लिक कर दो, दिमाग खराब हुआ तो क्रॉस कर दो। ये क्या है, स्ट्राइक है ना, मतलब स्ट्राइक थ्रो बोलते हैं उसे। स्ट्राइक पे बैठ गए मतलब काम बंद, बोलते हैं कि नहीं। चलो ये हो गया हमारा काम। उसके बाद हम यहाँ कहीं कुछ लिखते हैं क्या, डेट वगैरह, दुनिया भर का स्टूडेंट का नाम, यहाँ बीच में सब्जेक्ट वगैरह लिख देते हैं, और यहाँ लिख देते हैं सिग्नेचर, ऑथोराइज्ड जो भी है, ठीक है, आपके प्रोजेक्ट का जो हैंडल कर रहा है। तो आप टेक्स्ट लिखते बन जाएगा कि नहीं। अब देखो दूसरा और टेक्स्ट कैसे लिख सकते हैं आप, और अगर पिक्चर लाना यहाँ तो पिक्चर भी तो ला सकते हैं। तो देखो हम चलेंगे सीधे गूगल में, आपको पिक्चर निकालते बनती है ऐसा मैं मानता हूँ, फिर भी नहीं बनती है तो आप ऐसे गूगल खोलो। अब हम जो है स्टडी करके एक जो है लोगो निकाल लेते हैं, ठीक है, ऐसा करके स्टडी लोगो, और यहाँ क्या कर लेते हैं अपन, ठीक है। आप ये भी नहीं लग रहा है तो आप क्या कर लो, स्टूडेंट स्टडी ऐसा करके पढ़ते हुए, ठीक है। ये देखो ये रख सकते हैं कायदे से, है ना, या इसी प्रकार का कुछ भी रख सकते हैं। देखो ये, और एक और चीज आप ऐसा यहाँ देखो टाइप कर दोगे पीएनजी, जेपीजी आता है एक, सुने ना जेपीजी, ऐसे आप पीएनजी, पीएनजी मतलब जिसका बैकग्राउंड नहीं रहता। तो मान लो आप कोई भी ले आते हो, उदाहरण के रूप में अपन यही वाला, इसको कॉपी कर लेते, और कॉपी नहीं करना है तो आप सेव कर लेना। कैसे करोगे सेव बताओ मुझे। ये खुल गया पूरा, इसको आप राइट क्लिक करोगे और क्या करोगे, सेव इमेज। अच्छा आपको Photoshop में ले जाना, सीधे कॉपी कर लो, क्या कर लो कॉपी, पर कहीं लोकेशन में सेव होगी क्या? मान लो दोबारा पिक्चर लग रही है आपको तो फिर मिलेगी क्या? उसी की डुप्लीकेट करना पड़ेगा वहीं पे। तो दो तरीके हैं, या तो आप लोकेशन पे ले जाकर सेव कर लो या डिज़ाइन में सीधे ले जा लो। तो हम अभी डिज़ाइन में सीधे ले जा लेते हैं, हमको दिक्कत नहीं है।
दूसरा ले आते, थोड़ा ये पढ़ते हुए ले आते, लोगों लाते। देखो इसको करते अपन क्या, कॉपी। इतना बड़ा इमेज नहीं है, सिर्फ इतनी इमेज है, क्या दिख रही इतनी। ये बाकी का जो है ट्रांसपेरेंट है, यानी कि बैकग्राउंड नहीं है। सीधे ले जाकर पेस्ट कर दो। अब बैकग्राउंड नहीं था तो ये क्यों आ गया बीच में, ऐसा बोलोगे आप। कंट्रोल टी करेंगे तो क्या हो जाता है, बाउंडिंग बॉक्स, और छोटा बड़ा कर सकते हैं। एंटर करेंगे तो गायब। अब आउटसाइड वाला हमको हटाना है, किस कलर में है आउटसाइड वाला बताएगा कोई? ये कौन से कलर में है, ब्लैक। तो एक ही कलर है कि दो कलर वहां पे? एक ही है ना। तो एक कलर को हटाने का काम करता है मैजिक टूल। मैजिक मतलब जादू है ना, तो जादू वहीं चलेगा जहां चल सकता है, हर जगह जादू चलता है। तो जहां एक ही कलर हो वहां जादू चलेगा। जैसे सेलेक्ट करें देखो क्या हुआ, एक कलर सेलेक्ट हो गया, अंदर का लोगो सेलेक्ट नहीं हुआ है। जैसे कीबोर्ड से डिलीट बटन दबाएंगे और कंट्रोल डी करेंगे तो आपका सिर्फ लोगो बचेगा। ठीक, आप छोटा बड़ा करना कंट्रोल टी, और आप छोटा बड़ा कर सकते हैं जितना बड़ा लेना। ठीक, नाम वगैरह लिखना है, सारी चीजें बन जाएगा। अब मान लो यही लोगो आप, यही इमेज आपको दूसरी संस्था के लिए बनाना, मान लो यहाँ कॉलेज का नाम बदलना है, यहाँ दूसरा बदलना है, बाकी चीजें सेम है, तो आपको दो ही काम तो एक्स्ट्रा करना है, बाकी काम करना है क्या नहीं। तो आप सीधे जाओगे इमेज के ऊपर और क्या करोगे, डुप्लीकेट, और यहाँ लिख दोगे क्या, नेक्स्ट। भाई एस एस डब्ल्यू वन कर देते अपन, इसका नाम क्या कर देते, वन। देखो ये देखो दो फाइल हो गई हमारी, ये वन और ये पहले से जो सेव नहीं करे थे इसको भी सेव कर दो एस एस डब्ल्यू के नाम से। ठीक, देखो ये अलग फाइल है और ये अलग फाइल, अब दोनों हम साथ साथ भी काम कर सकते हैं। ठीक है, इसकी चीजें इधर भी ले जा सकते हैं आप उठा। मान लो यहाँ पे आपने कुछ लिखे, चलो यहाँ सेप लाते अपन, सेप ले आते, यहाँ लिख देते अपन स्टूडेंट के नाम वगैरह जो भी लिखना है इस प्रकार से। अभी रेड ज़्यादा खतरनाक हो गया है ना, हर जगह रेड थोड़ी ले सकते हैं, तो रेड कलर को अपन क्या करेंगे, थोड़ा चेंज कर देंगे, जैसे हम यहाँ से लाइट कर देते। ठीक है, ये इसकी बॉर्डर वगैरह सेट करना अभी नहीं बताऊंगा मैं। अब यहाँ आपको लाइन बाय लाइन लिखना था, आप ऐसे घसीट दो। घसीटना मतलब समझते हैं कि नहीं, जितनी जगह हम हमको लिखना है उतनी जगह हमने उसको बता दिए। अब यहाँ हम लिख सकते हैं फॉन्ट इतने बड़े नहीं रहना चाहिए, कितने रहना चाहिए, चलो यहाँ पर कर दो पंद्रह, और अलाइनमेंट कौन सा रहना चाहिए, लेफ्ट। यहाँ लिख दो नेम, कलर भी आपको यहीं डिफाइन करना है, वो भी कर सकते हैं, सीधे ब्लैक ले लो अभी से। ठीक है, या फिर हम लिख देते हैं स्टूडेंट, लिख सकते, डैश लगा के लिख देना आप, एक्स वाई जेड जो भी है। फिर उसके बाद उसके आ, कोर्स का नाम ऊपर लिखा ही है, है ना, सब्जेक्ट लिख सकते, ऐसे टैब मार्क है आप जो है सेट नहीं होगा तो स्पेस दे देना लाइन अलाइनमेंट मिलाने के लिए, जैसे ये देखो है ना ऐसे। उसके बाद और क्या दे सकते हैं बताओ जरा सब्जेक्ट के अलावा, क्या रहता है और बताओ, टॉपिक लिख देते मान लो, ठीक है, हाँ रोल नंबर लिख दो, ठीक है, इतनी चीज रहती है। अब एक चीज बताओ मुझे, स्टूडेंट नेम, सब्जेक्ट, टॉपिक, इन सब के बीच में एक निश्चित गैप है, लाइन गैप बोलते हैं जिसे, और लाइन गैप को मैंने बताया लीडिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लीडिंग। यहाँ पे भी तो होगी, देखो साइज दिया है टेक्स्ट वाले में, देखो कैरेक्टर दिख रहा है, कैरेक्टर वाले के जस्ट साइड में देखो लीडिंग दिख रही है, और लीडिंग कैसी है अभी, क्या है? ऑटो। ऑटो को अपन गियर भी बना सकते हैं, गियर लगा के लिख सकते हैं। देखो यहाँ से अपन 14 कर सकते हैं, ये देखो इस प्रकार से देखो ये हो रहा है। अब आपको पता है कि भाई आपको साइज जो है कम ज़्यादा हो रहा है, तो आप यहाँ कर्सर रखो कहाँ पे, यहाँ, और यहाँ देखो माउस के स्क्रॉल बटन है, उसको आप जैसे घुमाओगे तो देखो ये ज़्यादा हो रहा है और कम करोगे तो कम हो रहा है। उसके ऊपर ला के घुमाना पर कर्सर रख, है ना, किसी की मुंडी पर रख के किसी और को कंट्रोल नहीं करना है, तो इसलिए क्या करना है, जिसको कंट्रोल करना है उसी के ऊपर देखो आप, ठीक है, है ना, फिट हो जाना चाहिए। अब यहाँ लिख देना जो भी लिखना, और नीचे आप सिग्नेचर लिख दो। अब यही चीज़ आपको किस में ले जाना है, इसमें। तो आप ऐसे देखो यहाँ लेयर कौन सी है बताओ जरा मुझे, एक और एक दो। तो पहले तो इस लेयर को ले आओ, कैसे लाओगे, मूव टूल है, मूव टूल को ऐसे पकड़ो और यहाँ ला छोड़ दो। देखो डुप्लीकेट हो गया खुद ब खुद, कि कुछ ऐसा हुआ कि भाई इसके पास से चला गया तो इधर से गायब ही हो गया, नहीं हुआ ना। अब दूसरा क्या है बताओ जरा, यहाँ पे टेक्स्ट, तो टेक्स्ट कहाँ है बताओ मुझे, ये दिख रहा है स्टूडेंट, स्टूडेंट वाले को उठाओ और यहाँ ला के छोड़ दो। देखो वहाँ भी है और यहाँ भी। कभी कभी ये भी तो होता है इस शेप को यहीं पे डुप्लीकेट करना है, या इस टेक्स्ट को, या फिर इस आ, जो लिखा है असाइनमेंट वगैरह इसको डुप्लीकेट करना है। तो ऐसे अगर मान लो असाइनमेंट लिखा है, इसको यहाँ लाकर रखूंगा मैं, एक मिनट, असाइनमेंट ऐसे ले आओ और इसको उठाकर लाकर रखूंगा तो गायब ही हो गया, मूव हो गया मतलब, ठीक है, एक जगह दूसरी जगह मूव हो गया। पर ऐसा होना चाहिए क्या? नहीं। तो आपको कुछ नहीं करना है, मूव टूल तो सेलेक्ट है, कीबोर्ड में आपको अल्टर बटन दिखती होगी, सबको पता है अल्टर बटन, आल्ट लिखा होगा, आल्ट बटन को दबाओगे और इसके ऊपर लाके घसीटोगे, उसी इमेज में लेयर डुप्लीकेट करने के लिए आल्ट बटन के साथ माउस की लेफ्ट बटन से घसीटते हैं, मतलब ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं, ऐसा बोल दो। अब ये साइज थोड़ा बड़ा नहीं आ रहा, कंट्रोल टी और इसको छोटा कर दो जितनी आपकी कैपेसिटी है, ठीक है। और यहाँ लिख दो क्या, सिग्नेचर। साइन कराना नहीं बोलना है ना, साइन अपने आप में पूरा वर्ड नहीं है, मतलब आप कम शिक्षा के क्षेत्र में गिने जाओगे। कम शिक्षा मतलब समझते ही नहीं, जिसको अनपढ़ भी नहीं बोल सकते और ज्ञानवान भी नहीं, आधार पर लटका वाला, ठीक है। तो सिग्नेचर मतलब सही वर्ड और साइन कराना मतलब नहीं, ठीक है, समझ गए। अब इसी को इधर ले जाना तो अल्टर के साथ खींचने की जरूरत है क्या, उसी में करना तो हाँ ऐसे पकड़ोगे और यहाँ लाख छोड़ोगे तो वहाँ भी रहेगा और यहाँ भी रहेगा, समझ गए। तो मतलब इधर ले जाना है। तो अल्टर क्या हुआ हमारा, अल्टर लेयर को डुप्लीकेट करने का काम करा, पर कैसे, ऑटोमेटिक कर दे रहा है, खींचना पड़ रहा है। हाँ ऐसा मत सोचना यहाँ ला के रखे ऐसे, जैसे मान लो ये लोगो रखे और अल्टर दबा दबा के देख रहा है कुछ हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अल्टर दबाएंगे तभी ऐसा है, मतलब खींचेंगे तभी आएगा, ठीक है। और डिलीट करने के लिए ये लेयर ज़्यादा हो गई है तो इसको कैसे डिलीट करोगे बताओ मुझे। एक्स्ट्रा लेयर भी तो हो जाती कभी कभी। देखो यहाँ लेयर पैलेट में ही देखो बहुत सारी बटन नजर आ रही नीचे, दिख रही, यहाँ पे एक डिलीट बटन भी दिख रही। जैसे आप ऐसे करोगे यस, तो देखो क्या हुआ, जो भी लेयर सेलेक्ट है वो हट जाएगी, ठीक है। जैसे मान लो यहाँ ये इसको हटाना ये वाले को, तो पहले उसको सेलेक्ट करना पड़ेगा कि नहीं, कहाँ लिखा बताओ जरा, ये है ऊपर है ना, इसको सेलेक्ट करोगे और डिलीट बटन प्रेस करोगे। चलो इतना समझ में आया, बहुत सारी चीज़ हो गई वैसे आज, है ना, पर एक बार मैं दोहरा देता हूँ क्या क्या करा मैंने, ठीक है। चलो सबसे पहले मुझे बताओ न्यू फाइल बनाना सबसे बन जाएगी, है ना। जो भी चीज़ें हैं एक एक चीज़ बनना चाहिए कि क्या क्या चीज़ें क्यों लेते हैं, ठीक है, तभी आप लिख पाओगे। डायलॉग बॉक्स बनाते भी बनना चाहिए। दूसरी चीज़ अपन ने बैकग्राउंड कलर करना देखे। तीसरी चीज़ अपन पैटर्न आया अभी लोड मत लेना, बने तो ठीक, नहीं कोई दिक्कत नहीं, मैं ग्रेडियंट टूल बताऊंगा ना अभी, अभी क्यों टेंशन ले रहे हैं। फिर हमने शेप लाना देखे, है ना, शेप के बाद हमने टेक्स्ट लिखना देखे, फिर उसके बाद टेक्स्ट को बड़ा छोटा करना देखे, बड़े छोटे करने के साथ साथ हमने ये राउंड शेप करना देखे। देखो जो भी टेक्स्ट को राउंड शेप करना है उसको लेयर सेलेक्ट करके इस आर्क पे क्लिक कर दो, रैप टेक्स्ट बोलते हैं उसे, रैप मतलब उसी जगह में उसको मॉडिफाई करना, समझ गए। उसके बाद हमने शेप को बड़ा छोटा करना, सेलेक्ट करना, डिलीट करना, उसके बाद डुप्लीकेट करना, किससे, अल्टर के साथ डुप्लीकेट करे। और क्या देखे अपन ने, कैरेक्टर वाला जो पैलेट है, कैरेक्टर में अपन ने देखो यहाँ तो आपको पता ही है, बोल्ड इटैलिक अंडरलाइन भी पता ही है, साइज लीडिंग देख लिए। उसके बाद यहाँ देखो अपन ने ये देखे सारे ऑप्शन, तो ये उन ऑप्शन को भी उपयोग करना, जो ऑप्शन नहीं देखे उसको लोड मत लेना ज़्यादा। जैसे एक ऑप्शन मैंने बताया था, जैसे यहाँ देखो ये सिग्नेचर सेलेक्ट है क्या, सिग्नेचर सेलेक्ट है, सिग्नेचर में अभी देखो चौड़ाई दिख रही, स्केलिंग बोलते हैं इसे, पेज मेकर में भी स्केलिंग पढ़े थे हंड्रेड परसेंट। मान लो उसको डेढ़ सौ कर देते हैं, एक सौ बीस कर देते हैं, चलो एक सौ बीस में समझ में नहीं आ रही है, आ, हम कर देते हैं उसको ज़्यादा, एक सौ पचास कर देते। देखो जरा खिंच गया कि नहीं, ऐसा लग रहा है किसी ने हाथ पैर पकड़ के खींच दिए, रबर खींचते कि नहीं अपन, तो साइज बिगड़ जाता है। तो कभी भी एक निश्चित रूप में ही खींचा करो। कुछ लोग जो है ज़्यादा खींच जाते, मतलब लंबे हो जाते हैं कुछ लोग, और विड्थ नहीं बढ़ती तो उसको खींच दिया गया, ऐसा मान लो। अब किसके द्वारा खींचा गया वो नहीं पता। और कुछ लोग जो है विड्थ के रूप में खींचा जाते हैं, है ना, मतलब अब उनको जो रहता है देखो उनको कुपोषण बोलते हैं, मतलब कुपोषित व्यक्ति बोल सकते हैं एक तरीके से, क्योंकि कुछ भी चीज़ अगर कमी है बॉडी में, भले ही वो स्वस्थ है, वो कुपोषित कहलाता है। तो कुपोषण का शिकार कौन करता है, अपने ही खुद ही करते हैं, कोई दूसरा करता है?
हाँ, तो ध्यान रखें खाने पीने में, ठीक है। तो नॉर्मल रहने दो, हंड्रेड परसेंट नहीं रहता कोई, तो थोड़ा सा कम ज़्यादा चलता है। देखो अभी फर्क पड़ रहा है कितने नहीं, मान लो एक साढ़े पाँच फीट के व्यक्ति का वजन होना चाहिए पैंसठ किलो, बासठ भी है अड़सठ भी है, क्या फर्क पड़ता है, पर उसका वजन पचासी पहुंच जाए फिर तो खतरा है, या फिर उसका वजन पैंतालीस किलो हो जाए तो भी खतरा है। कम भी नहीं चलना चाहिए और ज़्यादा भी नहीं, ठीक है। तो इसलिए अति भी हानि है और लो भी, मतलब कम भी हानि है और ज़्यादा भी हानि है, तो स्टैंडर्ड मेंटेन करके चलना है, ठीक है। तो कभी भी ऑप्शन बने इसका मतलब नहीं, ये नहीं कि सीधे दो सौ दे दो, ठीक है। ऑप्शन बने इसके लिए कि आप थोड़ा बहुत मेंटेन करके चलो। स्केलिंग समझ में आ गई, कलर दिया ही है, दिया है। उसके बाद ये देखो आपको एक और दिया है वर्टिकल में हाइट। आप जैसे चौड़ाई पक... मैंने बताया ना दो प्रकार की होती है, एक तो खींच दिए लंबा लंबा और एक आड़े में खींच दिए। तो आड़े में आप दो सौ खींच के देखो जरा, वो देखो अच्छा लग रहा है क्या? नहीं। तो ये मतलब वर्टिकल में हाइट खींचने का स्केलिंग है, वर्टिकल स्केलिंग, और एक है हॉरिजॉन्टल स्केलिंग, दोनों ऑप्शन है, ठीक है। उसके बाद ये दिख रहा है आपको, देखो ये जो है गैप का है, मतलब आप जो गैप करते हैं ना वही गैप का है, अभी रहने दो, जरूरत पड़ने पर हम उपयोग करेंगे तब काम आएगा। तो जो जो ऑप्शन मैं बताते चल रहा हूँ वो देख लेना। इसी के साइड में एक पैराग्राफ पैलेट भी है, दिख रही? पैराग्राफ में आपको अलाइनमेंट दिख रहा है, फर्स्ट लाइन लेफ्ट दुनिया भर का ये, इसमें हम पैराग्राफ टाइप नहीं करते इसलिए उपयोगी भी नहीं है। हमारे तीन अलाइनमेंट बेचारे यहाँ सिंपल बैठे रहते हैं, तो उनको ही उपयोग कर लेना, नहीं control shift C, control shift L, control shift R, वो ऑप्शन आपके लिए बेस्ट है, समझ गए? तो इतना बनाते बनेगा कि नहीं? पिक्चर लाते बन जाएगा। एक और टूल बताया मैंने, मैजिक टूल, जादू। जादू का उपयोग वहीं करोगे जहां सिंगल कलर है, है ना, पता चल रहा है। मान लो एक इमेज लाते हैं अपन, ठीक है, जैसे क्या लाते हैं स्टूडेंट करके, या फिर हम जो है Photoshop करके कुछ भी, Photoshop प्रैक्टिस इमेज, है ना, बहुत सारी इमेज आएगी। जैसे देखो ये पिंपल्स दिख रहे हैं कि नहीं, ये देखो होता ही है, है ना, सब लोग इसी एज से होकर गुजरते हैं जब ये होते हैं। तो रियल लाइफ में तो हम डॉक्टर की सलाह लेते हैं, मेरे पास आओ सब Photoshop से मैं रिपेयर करूंगा सबको, है ना, होता है कि नहीं होता भाई, Photoshop में सब कुछ होगा। तो ये भी काम हो सकता है, पर यहाँ मैजिक टूल काम करेगा क्या? नहीं करेगा ना, सिंगल कलर थोड़ी है वो, आपकी स्किन में भी मल्टीपल कलर होते हैं, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं, जैसे एक कार है, कार में सिंगल कलर दिख रहा है, रेड है, परंतु वो भी सिंगल नहीं है, कहीं ओपेसिटी ज़्यादा है, कहीं ओपेसिटी कम है, तो सिंगल कलर मतलब सिंगल, ठीक है, ध्यान रहे ये चीज़। तो इतना बना के आप देखेंगे, अब ये तो मैंने सिंपल बना दिया, पर आप और अच्छे से इसका उपयोग करोगे कि भाई, और कलर का विशेष ध्यान रखें। कलर का विशेष ध्यान मतलब बैकग्राउंड, फॉन्ट और जो भी शेप है वो लिए आपने, मतलब रंगीला टाइप ना दिखे, एक स्टैंडर्ड दिखे। देखो यहाँ सिंपल दिए, अगर हम इसी को डार्क कलर ले लेते हैं, जैसे ये दिख रहा है ना बैकग्राउंड कलर, इसको अगर डार्क कलर ले लेते हैं तो अच्छा दिखेगा क्या?
नहीं दिखेगा, अलग ही दिखेगा, भड़कीला भड़कीला। जैसे आप डार्क शर्ट पहन के देखो जरा, डार्क जो भी कपड़े हैं मार्केट में, डार्क रेड पहनोगे सांड दौड़ जाएगा पीछे से, ठीक है। ज़्यादा ही डार्क येलो पहनोगे तो अलग ही देखोगे, बोलेंगे आज क्या है भैया पंडित जी कहाँ घूम रहे हैं, गुरुवार तो नहीं, ऐसा बोलते कि नहीं। और ग्रीन पहन लिए तो ज़्यादा ही हरा हरा दिख जाओगे, है ना, मतलब गलत हो जाएगा। तो इसलिए हम कभी क्या करते हैं, डार्क को इग्नोर करते हैं। डार्क उसी में काम करना है जहाँ फॉन्ट लिखे, बैकग्राउंड में कलर करते समय ध्यान रखना है कि डार्क नहीं देना है, ठीक है। चलो इतना काम करेंगे, अगर कोई दिक्कत आए तो नोट करके रखेंगे और फिर बताना मुझे।